नमस्कार साथियों, तो Current Affairs की इस क्लास में मैं सोनवीर मलिक आपका स्वागत करता हूं। बच्चों, उम्मीद है आपकी पढ़ाई सही चल रही होगी और कोशिश करेंगे कि हम इसको और बेहतर रोजाना करते चले जाएं। एमटीएस एग्जाम की डेट भी आ गई है, तो एमटीएस वाले बच्चे भी भैया अभी जिनका जून में है एग्जाम, जून में भी है ना कुछ लोगों का, जून में भी है ना कुछ लोगों का, तो अभी ये तो पता नहीं है किसका जून में है किसका कब, तो इसलिए मैं तो कहूंगा कि सुबह वाली क्लास अभी आप अप्रैल में 15 अप्रैल तक तो ले ही लो सारे के सारे, ठीक है, 15 अप्रैल तक तो ले ही लो, क्योंकि पता नहीं है कब किसकी। या आपके पास एक ऑप्शन ये है कि आप अब आगे से करंट अफेयर की क्लास जो एमटीएस वाले बच्चे हैं वो कैसे ले लेंगे, वो वीकली क्लास ले लेंगे और फिर मंथ का कर लेंगे, वो वीकली और मंथ का साथ में कर लेंगे बच्चों, ठीक है। चलो आपके अप्रैल अप्रैल में सारे मंथ में निपटवा दूंगा मार्च तक के, जिसमें से आज शुरुआत हो जाएगी। आज कौन सा बच्चों, दिसंबर के आप आपको शाम को मिल जाएगी करंट अफेयर की क्लास, ठीक है, दिसंबर की वही आठ साढ़े आठ बजे के बाद मिल जाएगी बच्चों, ठीक है, क्लियर है। कल मैंने आपसे पूछे थे कुछ सवाल, तो उन सवालों के जवाब बच्चों जो आ, मैं एक वीडियो लेके आऊंगा, इसलिए मैंने आ, अभी किसी को इंडिविजुअल जवाब नहीं दिए हैं। उसमें जो सवाल सबके मतलब के हैं, क्योंकि एक ही सवाल 20 जगह भी है और बच्चा केवल अपने कमेंट का आंसर देखता है, तो उसकी एक छोटी सी वीडियो ले आएंगे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं बच्चों। <coughs> दिसंबर की आज आपको मिल जाएगी करंट अफेयर, और दिसंबर की करंट अफेयर कुछ अलग तरीके से आज आपको मिलेगी, देखना, ठीक है। चलो बहुत महत्वपूर्ण सवाल है उसमें, कल के रिवीजन के साथ शुरुआत कर लेते हैं। भारतीय नौसेना का पहला प्रशिक्षण स्क्वाड्रन, पहला जो है बच्चों, क्या स्क्वाड्रन कौन सा ट्रेनिंग का, वो कहां स्थित है? क्या वो कोची में स्थित है? बिल्कुल कोची में स्थित है। कोची में क्या वाटर मेट्रो भी है बच्चों? ये बार बार देख लो, जब भी कोची का नाम आए वाटर मेट्रो याद होनी चाहिए। जब भी कोची का नाम आए आपको पता होना चाहिए कि अभी एनजीटी ने 100 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है, क्योंकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में सही परफॉर्मेंस नहीं की, सही प्रदर्शन नहीं किया है कोची ने। जब भी कोची का नाम याद आए आपको पता होना चाहिए कि जो आईएनएस विक्रांत है वो कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड में बना है। कहां बना है? कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड में बनाया गया है आईएनएस विक्रांत को। तो ये चीजें तो कोची के बारे में आपको पता होनी ही होनी चाहिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, <coughs> भगवान बसवेश्वर 12वीं सदी के दार्शनिक हैं जिनका संबंध किस राज्य से है? कर्नाटक राज्य से उनका संबंध है बच्चों। अभी हाल ही में क्यों चर्चा में है? क्योंकि अभी हाल ही में उनकी मूर्ति का अनावरण किया गया है। कहां पर?
बेंगलुरु में। बेंगलुरु की विधानसभा है ना जो बच्चों, बेंगलुरु की जो विधानसभा है उसके कॉम्प्लेक्स में भगवान केम्पगौड़ा जो है बच्चों, है ना, नाद प्रभु केम्पगौड़ा, उनके साथ साथ भगवान बसवेश्वर की मूर्ति का भी क्या किया गया है बच्चों, अनावरण किया गया है। ठीक है, किसका? केम्पगौड़ा जो है कर्नाटक राज्य विधानसभा के परिसर में भगवान बसवेश्वर और नाद प्रभु केम्पगौड़ा की मूर्तियों का अनावरण किया है। किसने किया है? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किया है बच्चों। अमित शाह जो है उनके पास दो मंत्रालय हैं, आपको पता होगा। ठीक है, एक तो सहकारिता मंत्रालय उनके पास है, है ना, एक तो गृह मंत्रालय उनके पास है और एक सह मंत्र जो है मतलब सहकारिता, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेटिव्स और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बच्चों। उनके बेटे का नाम है जय शाह। ठीक है, जय शाह जो है बच्चों आपको पता है जय शाह सेक्रेटरी हैं बीसीसीआई के। कौन है? सेक्रेटरी हैं वो बीसीसीआई में, है ना, board of board for control of cricket in India, जो बीसीसीआई है, मुख्यालय जिसका कहां पर है? मुंबई में जिसका मुख्यालय है। इसके अलावा एक चीज आपको पता होगी कि जो ये एसीसी यानी एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष भी हैं Jay Shah, Asian cricket council के अध्यक्ष भी हैं, जिसका मुख्यालय कहां पर है? कोलंबो में। जो पहले राजधानी हुआ करती थी किसकी बच्चों? राजधानी श्रीलंका की हुआ करती थी, अब नहीं है। ठीक है, अब नहीं है बच्चों। ठीक है, चलो जीडी की तैयारी कर रहे हैं बच्चों, अभी से करंट अफेयर पढ़ो, जो एक्स्ट्रा पढ़ाना होगा मैं बता दूंगा, अभी से पढ़ो करंट अफेयर, जो एक्स्ट्रा पढ़ाना होगा मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, चलो, हाल ही में किसे विशेष साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? विशेष साहित्यिक पुरस्कार से। नवीन एक चीज ध्यान रखना कि जिस बच्चे के कमेंट का मैं जवाब दे दूं तो आ, वो फिर बार बार अगर कमेंट आता रहे तो फिर ना मुझे, क्योंकि मैं फिर जरूरी कमेंट भी नहीं देख पाता हूं, तो उस बच्चे को टाइम आउट या आ, जो भी आप करना चाहो, टाइम आउट करना चाहो, <laughs> ब्लैक लिस्ट करना चाहो, क्योंकि ना देखो सबके सवालों का जवाब पता होना चाहिए। अगर मेरे सवाल का जवाब मुझे मिल गया है तो या तो मैं और मेरे सवाल का जवाब मिल जाए और मैं फिर सेम कमेंट करता रहूं, इसका मतलब मैं सुन ही नहीं रहा हूं टीचर को, है ना। इसका मतलब तो यही है मैं टीचर को सुन ही नहीं रहा हूं, और जब आपको सुनना ही नहीं है, जवाब चाहिए ही नहीं, तो फिर सवाल ही क्यों करना है। इसलिए जो क्वेश्चन का आंसर मिलने के बाद बार बार आए उसे ना या तो टाइम आउट कर दो, या आप जो भी करना चाहो, ब्लॉक करना चाहो वो कर सकते हो। ठीक है, <coughs> चलो, हाल ही में किसे, जिससे मैं और जो बच्चे हैं उनके सवालों का जो भी है मतलब उनको भी देख सकूं, उनका भी जवाब दे सकूं बच्चों, किसे विशेष साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? पीयूष श्रीवास्तव को किया गया है बच्चों। किसे किया गया है जल्दी बताओ। या अनुमूला गीते शर्मा को किया गया है, या बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को? तो बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को किया गया है। क्या बच्चों? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को किया गया है विशेष साहित्यिक पुरस्कार। ये किसका है?
Foundation of SAARC writers and literature बच्चों, foundation of SAARC writers and literature, यानी सार्क जो कंट्रीज हैं, ठीक है, उनके लिए बना हुआ है। सार्क राइटर्स और लिटरेचर के लिए बना हुआ एक फाउंडेशन जो है। अब सार्क में तो बांग्लादेश भी आता है ना। सार्क की फुल फॉर्म अगर आपसे पूछी जाए आप क्या बताओगे? South Asian Association for Regional Cooperation. क्या बताओगे? South Asian Association for Regional Cooperation आप बताओगे बच्चों, ठीक है। चलो, तो foundation of SAARC writers and literature जो है, इसने 26 मार्च को अभी, यानी अभी बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को एक विशेष साहित्यिक पुरस्कार दिया है। विशेष साहित्यिक पुरस्कार किसके लिए दिया गया है बच्चों? हाँ बच्चों, एमटीएस के लिए क्लास अभी बंद मत करो, क्योंकि अभी आपको यही नहीं पता कि एग्जाम अब कब होना है, है ना। दस एक दिन क्लास और ले लो, क्योंकि कुछ बच्चों का तो जून तक भी, जून में भी जा रहा है एग्जाम, जा रहा है ना जून में कुछ बच्चों का, है ना, जून में जा रहा है ना अभी बच्चों का एग्जाम, जल्दी बताओ। तो वैसे भी 25 दिन पहले तक की लेनी चाहिए क्लास, तो अगर मई वाले एग्जाम में भी आप खुद को मान के चलते हो तो भी 10 अप्रैल तक अब ले लो क्लास, ठीक है। चलो, या नहीं लेना चाहो तो वीकली ले लो, वीकली क्लास ले लो बच्चों, फिर आपकी मर्जी है, लेकिन वीकली वही है, चार बार देखोगे तब याद होगा आपको। यह पुरस्कार उनकी ट्रायोलॉजी, ट्रायोलॉजी का मतलब होता है जब तीन बुक लिखी जाएं और वो कनेक्टेड हो आपस में, ठीक है, जैसे शिव ट्रायोलॉजी के नाम से लिखी है, अमीश त्रिपाठी एक लेखक है, उन्होंने लिखी है शिव ट्रायोलॉजी बच्चों, है ना, अमीश त्रिपाठी ने। तो इसी तरह इनकी ट्रायोलॉजी तीन पुस्तक, क्या नाम है, the unfinished memoirs, the prison diaries and the new China, इसके लिए प्रदान किया गया है। इसके लिए, इनके लिए प्रदान किया गया है। जम्मू और कश्मीर की किस समाज सेवी ने वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता है? तो ये वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 किसने जीता है बच्चों? ये आलिया मीर ने जीता है। कहां की हैं? जम्मू कश्मीर की हैं। किसके लिए काम करती हैं? वन्यजीव संरक्षण के लिए, यानी जंगली जानवरों के बचाव के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए ये काम करती हैं बच्चों, ठीक है। आलिया मीर को मिला है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 2023 बच्चों, ठीक है, जानवरों के लिए। जम्मू कश्मीर से अवार्ड पाने वाली पहली महिला है, वो कौन है? पहली महिला है बच्चों। <laughs> बीआरओ ने रिकॉर्ड कितने दिन में लेह मनाली हाईवे खोल दिया है? 138 दिनों में दिनों में ही इस बार लेह मनाली जो हाईवे है वो खोल दिया है। वो कैसे बंद हो गया था? बर्फबारी जो होती है ना सर्दी में, उसकी वजह से लेह मनाली वाला पूरी तरह से बंद हो जाता है, तो उसे खोलने का काम किया जाता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। किसके द्वारा? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। किसने? जो एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया ने आयोजित करवाई है इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2। वैसे ग्रैंड प्रिक्स किससे संबंधित है? फॉर्मूला 1 से, लेकिन यहां हमारी प्रतियोगिता है एथलेटिक्स की। किसकी बच्चों? एथलेटिक्स की जो प्रतियोगिताएं हैं, तो उस प्रतियोगिता का नाम दे दिया गया है इंडियन ग्रैंड प्रिक्स उसका दूसरा चरण वो कुल मिला के चार चरणों में आयोजित होगी। किसी में कुछ गेम रहेंगे, किसी में कुछ गेम रहेंगे, किसी में कुछ गेम रहेंगे, अलग अलग इवेंट अलग अलग चरण में खेले जाएंगे। तो अभी दोहरा स्वर्ण पदक जीता है अर्चना सुसिंद्रन ने। किसमें जीता है बच्चों? क्या इन्होंने 100 मीटर और 200 मीटर की दौड़ में ये दोहरा पदक जीता है? 100 मीटर की दौड़ हमेशा बहुत महत्वपूर्ण रहती है। जैसे दुनिया के सबसे तेज जो व्यक्ति हैं वो 100 मीटर में जिन्होंने सबसे फास्ट दौड़ मारी है उसेन बोल्ट, उन्हीं को बोला जाता है। किनको बोला जाता है? जिन्होंने 100 मीटर वाली दौड़ सबसे फास्ट मारी है बच्चों, ठीक है। तो 100 मीटर और 200 मीटर में, और पुरुषों में 100 मीटर जीता है हरियाणा के संजीत ने। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया इसका सेकंड, क्या बच्चों, सेकंड जो चरण है उसमें ये किया गया है बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, चुनाव आयोग कर्नाटक का जो है उसने किस ट्रांसजेंडर लोक कलाकार को, कौन है ये, कौन है बच्चों, ये लोक कलाकार है यानी फोक आर्टिस्ट, इनको बच्चों समुदाय के लिए चुनाव आइकन के रूप में चुना है। यानी कि जो ट्रांसजेंडर समुदाय है वो कैसे जुड़े वोटिंग से, वो कैसे वोट करे, उन्हें कौन प्रेरित कर सकता है, तो उन्हीं के समुदाय का अगर कोई व्यक्ति हो उसे बना दिया जाए आइकन, यानी वो बढ़ावा दे, वो लोगों को प्रेरित करे कि अपने आप को वोटर लिस्ट में रजिस्टर करवाओ, जब वोट डालने की बारी आए वोट डालो, जिससे कि आपके तरफ भी लोगों की निगाह जाए, आपका भी उत्थान हो, आपके लिए भी कुछ योजनाएं चलें। तो कर्नाटक ये करता आ रहा है बच्चों, ठीक है, कर्नाटक ये करता ही आ रहा है बच्चों। गलती से कोई बैच खरीद लिया है तो ये कमेंट ना आप एक बार ऑफलाइन कर देना, मैं ये फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है। या तो ये टीम से आप बात कर लो, जो टीम है हमारी उससे बात कर लो, अगर गलती से कोई बैच खरीद लिया है ना तो वो चेंज हो जाएगा, चिंता मत करो। बोल देना सोनवीर सर ने वीडियो में भी बोला था आज भाई मेरा ये चेंज करवा दो, ठीक है, हो जाएगा चेंज। नाम है <coughs> मंजम्मा जोगाती। क्या नाम है? <coughs> मंजम्मा जोगाती। अगर इस तरह से गलती से खरीद लिया तो हमें भी पता है बच्चे को एक बैच लेने के लिए पैसे अरेंज करने पड़ते हैं, बार बार थोड़ी करेगा वो, तो हो जाएगा चेंज, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप बोल देना, ठीक है। चलो तो मंजम्मा जो, जोगाती जो है बच्चों उनको किया गया है ताकि वो और लोगों को भी क्या कर सकें, और लोगों को भी चुनाव में हिस्सा लेने के लिए प्रेरित कर सकें बच्चों, ठीक है। चुनाव आयोग का मुख्यालय आपसे पूछा जाएगा मुंबई या दिल्ली, तो भाई चुनाव आयोग का तो दिल्ली है, राजनीति से संबंधित है। पहले प्रमुख इसके थे सुकुमार सेन, वर्तमान में राजीव कुमार हैं और ये 25वें नंबर के हैं। जैसे 25वें नंबर के आरबीआई के गवर्नर भी हैं, 50वें नंबर के जैसे हमारे आजकल सीजेआई हैं, फिलहाल जो सीजेआई हैं हमारे वो 50वें नंबर के, याद रखना है। चुनाव आयोग का गठन किया गया था 25 जनवरी 1950 को, और क्योंकि 25 जनवरी को किया गया इसलिए नेशनल वोटर्स डे हमारे यहां कब मनाया जाता है बच्चों? ये भी मनाया जाता है 25 जनवरी को। कब मनाया जाता है? नेशनल वोटर्स डे हमारे यहां मनाया जाता है बच्चों 25 जनवरी को, याद रखना है, ठीक है। नई दिल्ली में किस देश के दूतावास ने स्पेनिश हिंदी फुटबॉल डिक्शनरी जो है उसका लोकार्पण किया है, उसे लॉन्च किया है? तो स्पेनिश हिंदी फुटबॉल जो डिक्शनरी है वो लॉन्च की गई है किस दूतावास के द्वारा? स्पेन के दूतावास के द्वारा। बुल फाइटिंग क्या यहीं पे होता है? जल्दी बताओ, क्या बुल फाइटिंग नाम का जो गेम है क्या वो यहीं होता है? क्या इसकी राजधानी मैड्रिड है? क्या मैड्रिड में पिछले साल 2022 में नाटो का शिखर सम्मेलन हुआ था बच्चों? क्या इसके कार्लोस अल्काराज नाम के खिलाड़ी हैं? कौन बच्चों? कार्लोस अल्काराज। क्या कार्लोस अल्काराज जो है बच्चों, क्या आ, कार्लोस अल्काराज जो हैं वो सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं किसके? एटीपी रैंकिंग में। क्या एटीपी रैंकिंग में सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कार्लोस अल्काराज ही बने हैं? नंबर वन, वर्ल्ड नंबर वन बनने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी <coughs> क्या कार्लोस अल्काराज ही हैं? क्या इन्होंने यूएस ओपन जीता था पिछले साल 2022 में? क्या इन्होंने इंडियन वेल्स ओपन अभी हाल ही में जीता है? क्या राफेल नडाल भी वहीं के हैं बच्चों? राफेल नडाल, राफेल नडाल भी क्या वहीं के हैं? क्या राफेल नडाल को क्ले कोर्ट यानी लाल बजरी का बादशाह कहा जाता है? क्या इनके नाम सबसे ज्यादा 22 ग्रैंड स्लैम का खिताब है? 22 जो ग्रैंड स्लैम है वो इन्होंने जीते हैं। क्या लाल बजरी का बादशाह जी इन्हें कहा जाता है? क्या फ्रेंच ओपन सबसे ज्यादा इतिहास में जीतने का रिकॉर्ड इनके नाम पर है बच्चों, राफेल नडाल के? और क्या जो भारत में अंडर 17 फुटबॉल महिला वर्ल्ड कप हुआ था, क्या वो भी स्पेन ने ही जीता था? क्या वो भी स्पेन ने जीता था? जल्दी से कमेंट करके बताओ बच्चों, जल्दी से कमेंट करके बताओ, क्या वो भी स्पेन ने जीता था जो अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था महिलाओं का फुटबॉल भारत में आयोजित किया गया था? कहां पर? भारत, भारत में। तो वो भी ठीक है, वो भी हुआ था बच्चों, ठीक है। <coughs> चलो, राजधानी है इसकी मैड्रिड। अगला क्वेश्चन है flagship programme PM Shri. PM Shri के तहत क्या किया जाएगा बच्चों? पीएम श्री के तहत जो है लगभग 14,500 स्कूलों को मॉडर्न स्कूलों में बदला जाएगा। क्या नए स्कूल बनेंगे? बिल्कुल नहीं। एग्जिस्टिंग जो स्कूल हैं, पहले से ही जो एग्जिस्ट करते हैं, और उनको कुछ पैरामीटर्स पर देखा जाएगा जिनमें पहले से ही बहुत सारी चीजें उपलब्ध हैं। फिर बहुत सारे यानी कितने पैरामीटर्स पर? छह पैरामीटर्स पर उनको जांचा जाएगा, उसके बाद उन्हें दर्जा दिया जाएगा पीएम श्री का। और क्योंकि शिक्षा से संबंधित ये स्कीम है तो शिक्षा मंत्रालय धर्मेंद्र प्रधान इसके प्रमुख हैं, ठीक है। शिक्षा मंत्रालय के प्रमुख कौन है? धर्मेंद्र प्रधान, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है ना। पहले इसका नाम हुआ करता था Ministry of human resources development, MHRD हुआ करता था ना पहले नाम। कभी कभी नाम चेंज में पूछ लेगा, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का पुराना नाम ministry of human resources development, ठीक है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय इसका नाम हुआ करता था। क्या नाम हुआ करता है बच्चों? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ठीक है। तो पीएम श्री स्कूल में अभी लगभग 9000 स्कूलों को चुना गया है, ठीक है, 9000। इनको बच्चों छह पैरामीटर्स पर, छह पैरामीटर्स पर देखा गया है और इसे क्या किया जाएगा, इनको आदर्श विद्यालयों के रूप में विकसित किया जाएगा, डेवलप किया जाएगा, ध्यान रखना है, आदर्श विद्यालयों के रूप में। किसने 36 उपग्रहों के साथ L V M three M three rocket का बच्चों अभी सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो इसरो ने हाल ही में किया है बच्चों। इसरो गगनयान कब तक भेजेगा, जल्दी बताओ। गगनयान भेजने की इसरो की स्कीम कब तक की है? 2024 तक की है। गगनयान यानी अंतरिक्ष में यात्री व्यक्ति भेजने की बच्चों। क्या इसरो का मिशन आदित्य एल वन सूर्य से जुड़ा हुआ है? आदित्य एल वन क्या सूर्य से जुड़ा हुआ मिशन है बच्चों? बिल्कुल, जल्दी बताओ कमेंट करके, क्या आदित्य एल वन सूर्य से है या मंगल से जुड़ा हुआ है? तो इस सूर्य से जुड़ा हुआ है बच्चों, ठीक है, याद रखना है सूर्य से। और अभी हाल ही में इसरो ने जो लेटेस्ट रॉकेट लॉन्च किया है उसका नाम क्या है? L V M three M three. ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। हाल ही में छत्तीस, जो 36 सैटेलाइट को लेके गया है बच्चों, 36 सैटेलाइट्स को जो लेके गया है वो कौन सा, वो कौन सा रॉकेट है बच्चों? वो L V M three M three rocket है, ठीक है, L V M three M three rocket है। कहां से लॉन्च किया गया? सतीश धवन स्पेस सेंटर से। ये कहां पर है? श्रीहरिकोटा में है। श्रीहरिकोटा कहां पर है? तो ये आंध्र प्रदेश में है बच्चों। कहां पर है? आंध्र प्रदेश। वाई एस जगनमोहन रेड्डी जहां के कौन है बच्चों? जहां के वाई एस जगनमोहन रेड्डी मुख्यमंत्री हैं। और एस न्यायमूर्ति एस अब्दुल नजीर कौन है? वहां के राज्यपाल हैं। एस अब्दुल नजीर कौन है बच्चों? वहां के राज्यपाल हैं। 2023-24 के लिए मनरेगा की दरों में कितने परसेंट तक संशोधन किया गया है? 10% तक। इसे 10% तक राइज किया गया है, कहीं पे कम कहीं पर ज्यादा। अब वर्तमान में सबसे ज्यादा हरियाणा में है। क्या है बच्चों? वर्तमान में सबसे ज्यादा हरियाणा में दैनिक मजदूरी यानी डेली वेजेस, और सबसे कम है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, ठीक है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सबसे कम है, याद रखना है। क्या है बच्चों? सबसे कम है। लेकिन जो वृद्धि की गई है अभी सबसे ज्यादा कहां? राजस्थान में की गई है। जो बढ़ाई गई है दर, जो वेजेस बढ़ाई गई है सबसे ज्यादा कहां पर? राजस्थान में बढ़ाई गई है बच्चों। वर्ल्ड थिएटर डे मनाया जाता है 27 मार्च को, ठीक है, कब? 27 मार्च को। इस बार की थीम क्या है? Theatre and a culture of peace. Theatre and a culture of peace इस बार की थीम है बच्चों। Theatre and a culture of peace इस बार की थीम है बच्चों।
आगे बढ़ने से पहले बता दूं <laughs> कि एमटीएस का जो एग्जाम है वो दो फेजेस में हो रहा है ना, यस या नो जल्दी बताओ। एमटीएस का एग्जाम तो भाई ये हो रहा है कहां, मई में। तो मई से पहले तो आपको ना, मई से पहले आपके मार्च तक की, यानी अप्रैल अप्रैल में मार्च तक की आपकी क्या हो जाएंगी, पूरी मंथली हो जाएंगी बच्चों। आज दिसंबर हो जाएगा, फिर हमारे पास बस तीन महीने बच जाएंगे, ठीक है, तीन महीने हमारे पास बच जाएंगे, ठीक है। प्लस टॉपिक वाइज भी सारे हो जाएंगे, ठीक है, टॉपिक वाइज। लेकिन मैं आपको बता दूं कि टॉपिक वाइज मैं करवाऊंगा केवल कहां तक बच्चों, फरवरी 2022 तक के शामिल करेंगे उसमें। कितने तक के, फरवरी 2022, या आप कहो तो मार्च तक के कर लें, मार्च तक के कर लें, मार्च, यानी फिर आपको अगर पढ़ना होगा आगे तो आप अप्रैल तक के पढ़ोगे, बस एक महीना आप मंथली कर लेना अगर करना है, या वीकली कर लेना, मार्च तक कर लें बच्चों। बच्चों अग्निवीर का एग्जाम, ये वाली ना बच्चों, ये वाली जानकारी अंकित सर के पास ज्यादा होती है, आप उनसे अपडेट रहा करो, ठीक है। थोड़े से ये वाली जानकारी सर ज्यादा करते हैं, मुझे तो क्लास का ही टाइम मिल पाता है, फिर भी मैं उनसे पूछ के एक बार आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। मार्च तेईस तक है ना, मार्च तेईस तक हम टॉपिक वाइज भी कर लेंगे। तो बच्चों ये मंथली भी हो जाएंगी और टॉपिक वाइज भी। मुझे नहीं लगता फिर आपका एग्जाम में कुछ भी बचेगा, ठीक है, आपके एग्जाम में फिर कुछ भी बचेगा ये नहीं लगता है मुझे। चलो daily current affairs आज के सवालों पे आ जाओ। किस देश ने कृत्रिम लक्ष्य पर, यानी बच्चों आर्टिफिशियल एक किस पर, टारगेट पर अपनी सुपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल दागी है। सुपरसोनिक का मतलब है जो बच्चों किसकी ध्वनि की गति से भी तेज चले, ध्वनि की। जैसे हमारी सुपरसोनिक कौन सी है, हमारी ब्रह्मोस है बच्चों, है ना, हमारी ब्रह्मोस जो है वो भी सुपरसोनिक है। एक इससे भी तेज होती है हाइपरसोनिक, ये होती है ब्रह्म, ये जो है ना बच्चों सुपरसोनिक का मतलब है ध्वनि की गति से तीन चार गुना तक जो चले, और हाइपरसोनिक आठ नौ गुना तक भी जाती है। क्या जाती है, आठ नौ गुना तक भी, ठीक है। तो इसने बच्चों किस देश ने, तो रूस ने, क्योंकि रूस की चल रही है अभी टेंशन यूक्रेन युद्ध की वजह से बच्चों, ठीक है। तो इन्होंने एक सुपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल दागी है। एंटी शिप मतलब जो शिप को तबाह कर दे, क्या कर दे बच्चों, शिप यानी जहाज को तबाह कर दे। तो एक आर्टिफिशियल लक्ष्य पर इसे दागा गया है बच्चों। इसका नाम क्या है बच्चों, इसका नाम क्या है, इसका नाम है S S N twenty two sunburn, ठीक है, S S N twenty two sunburn इसका नाम है, ठीक है। क्या नाम है, या तो नाटो रिपोर्टिंग के नाम से भी इसे जाना जाता है, लेकिन मेन नाम है इसका S S N twenty two sunburn इसका नाम है। सोवियत मूल की है ये, किसकी है, सोवियत, यानी सोवियत यानी कि इन्होंने बनाया है, रशिया ने ही इसे बनाया गया है, ठीक है, रशिया के द्वारा बनाया गया है। किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए एक उपकरण यानी कि एक टूल डेवलप किया है बच्चों, एक डिवाइस डेवलप किया है, ठीक है, जो डिटेक्ट करेगी अडल्ट्रेशन यानी कि मिलावट को इन मिल्क, दूध में। दूध में जो अडल्ट्रेशन होता है, देखो दूध में ना लोग पानी मिला देते हैं। <laughs> अब कोई कह देना कि भाई दूध में पानी मिलाता है, अगर कोई व्यक्ति दूध में पानी मिलाता है तो वो बड़ा ही अच्छा आदमी है बच्चों, है ना, वो बहुत ही बेहतरीन आदमी है, वो बड़ा ईमानदार आदमी है जो दूध में पानी मिलाता है, क्योंकि कम से कम पानी आपको नुकसान नहीं करेगा, है ना, कम से कम पानी आपको नुकसान नहीं करेगा। बाकी जितनी भी चीजें हैं जो दूध में मिलाई जाती हैं उसको गाढ़ा दिखाने के लिए यूरिया तक मिलाया जाता है, वो सबसे खतरनाक है। इसलिए अगर कोई दूध में आप बाहर से पानी लेते हो और कोई पानी मिला दूध लेते हो और पानी मिला के देता हो ना, तो उसके तो हाथ जोड़ के स्तुति करो कि हे भगवान आप तो बिल्कुल बड़े अच्छे आदमी हो, कम से कम जल दे रहे हो हमें, ठीक है। चलो, तो आईआईटी मद्रास ऐसे जो है ना, ऐसे दिमाग के से ज्यादा काम आईआईटी मद्रास करता है बच्चों, ठीक है। तो ये घर पर ही दूध में जो मिलावट हुई है उसका परीक्षण किया जा सकता है बच्चों। बहुत से लोग यूरिया मिला देते हैं, कुछ डिटर्जेंट मिला देते हैं, कुछ साबुन मिला देते हैं, हाइड्रोजन पेरोक्साइड मिला देते हैं। देखो ऐसे ऐसे खतरनाक नाम देखो, ऐसे मिला देते हैं जो ज्यादातर क्या करते हैं, दूध की गाढ़ेपन को बढ़ा देते हैं। तो भाई पानी वालों से कभी भी ना उल्टा सीधा मत बोलना, वो तो देवतुल्य हैं, उनकी तो पूजा की जानी चाहिए भाई, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। <laughs> आईआईटी मद्रास हो गया। भारत अफ्रीका देश के सेना प्रमुखों के पहले संयुक्त सम्मेलन का आयोजन। भारत और अफ्रीका के, अफ्रीका में जो कंट्री है बच्चों, ठीक है बच्चों, अफ्रीका में जो कंट्री है, भारत और अफ्रीका के सेना प्रमुखों के पहले ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। कहां पर? यानी भारत भी शामिल हुआ उसमें। भारत के सेना प्रमुख कौन है बच्चों? भारत के सेना प्रमुख, ठीक है, वो प्लस साथ में अफ्रीकी देशों के भी, ठीक है, कुछ में सेना प्रमुख थे, कुछ में और रिप्रेजेंटेटिव। तो ये जो है बच्चों, ये आयोजन किया गया है अभी हाल ही में पुणे में, ठीक है, पुणे में ये आयोजन किया गया है। और राजनाथ सिंह जो हैं उन्होंने इसकी अध्यक्षता की। किन्होंने की? जो भारत के रक्षा मंत्री हैं, उन्होंने अध्यक्षता की। जल्दी बताओ, भारत की जो सेना है उनका सुप्रीम कमांडर कौन होता है? सुप्रीम कमांडर उनका कौन होता है? नंबर एक बच्चों रक्षा मंत्री, या नंबर दो, या नंबर दो बच्चों सेना प्रमुख, या नंबर तीन सीडीएस। कौन होता है सुप्रीम कमांडर? भारत की सेनाओं का सुप्रीम कमांडर कौन होता है? जल्दी कमेंट करके बताओ, जल्दी कमेंट करके बताओ बच्चों। सुप्रीम कमांडर जिनकी कमांड के अंदर तीनों सेनाएं रहती हैं, जिनके आदेशों का अंतिम तौर पर पालन किया जाता है सेनाओं के द्वारा। और बहुत बढ़िया बच्चों, इनमें से कोई भी नहीं, राष्ट्रपति होते हैं। वो कौन होते हैं? राष्ट्रपति जो हैं तो वो हैं बच्चों सुप्रीम कमांडर भारतीय सेनाओं के। तो ये हुआ है पुणे में, ठीक है। एक आपको याद होगा जब मैंने बताया था, जब डिफेंस एक्सपो हुआ था, डिफेंस एक्सपो के साथ, डिफेंस एक्सपो हुआ था गांधीनगर में, इस बार कहां हुआ था? गांधीनगर में। तो उसके साथ भी तो भारत भारत अफ्रीका रक्षा संवाद हुआ था या नहीं हुआ था? उसके साथ साथ उसके साइमल्टेनियसली क्या हुआ था बच्चों? भारत अफ्रीका रक्षा संवाद, यानी भारत अफ्रीका, इंडो अफ्रीका, क्या बच्चों, इंडो अफ्रीकन डिफेंस डायलॉग, रक्षा संवाद उस टाइम पे आयोजित किया गया था गांधीनगर में, तो वो भी ध्यान रखना है, ठीक है। वो रक्षा संवाद था और ये क्या है बच्चों, संयुक्त सम्मेलन है सेना प्रमुखों का, ध्यान रखना है। ये पुणे में हुआ है, वो हुआ था कहां पर, वो हुआ था बच्चों कहां पर, गांधीनगर में हुआ था। अल्टीमेट टेबल टेनिस सीजन चार का आयोजन कहां किया जाएगा? अल्टीमेट टेबल टेनिस सीजन ये क्या है, प्रोफेशनल, जैसे फ्रेंचाइजी खेलती है ना आईपीएल में, इसी तरह से इसमें भी खेलती है। तो ये कहां खेला जाएगा? पुणे में खेला जाएगा। कहां खेला जाएगा बच्चों? पुणे में ये खेला जाएगा, ठीक है। चलो कहां खेला जाएगा ये बच्चों? पुणे में खेला जाएगा, याद रखना है। दो चीज हो गई पुणे में। एनडीटीवी ने सेबी के किस पूर्व प्रमुख को गैर कार्यकारी अध्यक्ष यानी non executive chairman, non executive chairman बनाया गया है किसके द्वारा? एनडीटीवी के द्वारा। किसको? सेबी के पूर्व प्रमुख को। जैसे अभी सेबी की प्रमुख कौन है? माधवी पुरी बुच, ठीक है बच्चों, पहली महिला है जिन्हें सेबी की हेड बनाया गया है, माधवी पुरी बुच नाम है। तो ऐसे ही बच्चों कौन थे? यू के सिन्हा, है ना, उपेंद्र कुमार सिन्हा रहे थे बच्चों सेबी के छह साल तक। तो उन्हें क्या बनाया गया है बच्चों? उन्हें बनाया गया है नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन। किसका बनाया गया है? एनडीटीवी का। किसका? एनडीटीवी का बनाया गया है। महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं इसलिए ध्यान रखना है। किस राज्य में एशिया के सबसे बड़े चार मीटर के लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का अनावरण किया गया है? In which state Asia's largest four metre liquid mirror telescope has been unveiled. Unveil का मतलब होता है, वेल मतलब पर्दा, यानी किसी चीज से पर्दा उठाने का मतलब है अनवेल, ठीक है। वेल मतलब पर्दा और अनवेल मतलब पर्दा उठाना, यानी अनावरण करना उसका, यानी एक तरह से उसकी शुरुआत करना। और यह सवाल मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूं उत्तराखंड में। कहां पर बच्चों? उत्तराखंड में देवस्थल पर, ठीक है। किस मंत्रालय ने भारत को उत्पाद विकासकर्ता और विनिर्माण राष्ट्र बनाने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है? यानी भारत को बनाना चाहता है वो मंत्रालय क्या? Product developer and manufacturing nation, यानी प्रोडक्ट जो है डेवलप भी यहीं पे हो और बनाया जाए, इस तरह का बनाया है। और खासतौर पे कौन सी चीजों में? इलेक्ट्रॉनिक चीजों में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक में ना जैसे चिप ही है, सेमीकंडक्टर ही है, हम उसके लिए चीन और ताइवान पर बहुत हद तक निर्भर करते हैं। किस पे करते हैं बच्चों? चीन और ताइवान पर निर्भर करते हैं। तो उस टाइप की इलेक्ट्रॉनिक जो चीजें हैं वो हमारे यहां बने, इसके लिए भारत को बच्चों एक क्या बनाने के लिए, प्रोडक्ट डेवलपर और मैन्युफैक्चरिंग नेशन बनाने के लिए टास्क फोर्स, यानी कि जो काम करेगी इस चीज पर, ये चीज करने के लिए जो काम करेगी स्पेशली इस पर ध्यान देगी, तो इसलिए उसका नाम टास्क फोर्स है। बहुत बढ़िया। मंत्रालय पहले बच्चे डी ज्यादा कह रहे थे, फिर उन्हें समझ में आ गया सी की बात चल रही है। इलेक्ट्रॉनिक्स क्या बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय याद रखना है। चीन वियतनाम को प्रतिस जो मतलब प्रतिस्पर्धा देने के लिए चीन और वियतनाम से हम बहुत सारी चीजें ऐसी मंगाते हैं बच्चों। दलाई लामा ने यूएस में जन्मे कितने वर्षीय मंगोलियाई लड़के को, ध्यान रखना एक एक वर्ड का, यूएस में जन्मे कितने वर्षीय मंगोलियाई लड़के को बौद्ध धर्म में तीसरा सर्वोच्च पद जो है उसके रूप में नामित किया है। देखो बच्चों, दलाई लामा नाम नहीं है, <laughs> दलाई लामा एक पद है, ठीक है। तिब्बत में जो धर्मगुरु हैं बौद्धों के, दलाई लामा उनको बोला जाता है, सर्वोच्च हैं। तो अब जो दलाई लामा हैं वो अपने से नीचे भी कुछ लोगों की नियुक्ति करते हैं। तो उन्होंने तीसरे सर्वोच्च पद पर एक लड़के को क्या किया है, नियुक्त किया है, जो मंगोलिया में जन्मा था। ध्यान रखना, कहां पर जन्मे एक लड़के को, मंगोलिया में जो जन्मा था बच्चों, कहां पर, मंगोलिया में। आठ वर्ष का लड़का है, कितने वर्ष का, आठ वर्ष का लड़का है। और कौन सा है ये तीसरा पद जिसपे उसे नॉमिनेट किया गया है? इस पद का नाम है खलखा जेटसन धम्पा रिनपोछे। बड़ा छोटा सा और आसान सा नाम है बच्चों, खलखा जेटसन धम्पा रिनपोछे। क्या नाम है? खलखा जेटसन धम्पा रिनपोछे। ये तीसरा सर्वोच्च पद है बच्चों, किसका? तिब्बती बौद्ध धर्म का, तिब्बतन बौद्धिज्म का ये क्या है बच्चों, तीसरा सबसे क्या है बच्चों, तीसरा सबसे महत्वपूर्ण पद है, सर्वोच्च पद है। तो इस पर अब उस लड़के का नाम नहीं बताया गया है, क्यों? क्योंकि भाई जो भी तिब्बत में जो भी बौद्ध धर्म का क्या बनता है बच्चों, कोई भी पद पे जाता है, चीन उसके पीछे पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि चीन कहता है तिब्बत पूरी तरह से हमारा है, और ये लोग कहते हैं कि भाई तिब्बत पूरी तरह से तुम्हारा है नहीं, तिब्बत पे तुमने अवैध कब्जा कर लिया है, ठीक है। इसलिए तो दलाई लामा भारत में रहते हैं, धर्मशाला में। धर्मशाला मतलब रहने वाली धर्मशाला नहीं, धर्मशाला हिमाचल में जो है बच्चों, ठीक है। इसलिए रहते हैं क्योंकि बच्चों चीन जो है उन्हें वहां जाने नहीं देता है, ठीक है। चीन वहां उन्हें जाने देता नहीं है क्योंकि वो चाहता है अपनी तरह से चलना, और ये कहते हैं कि भाई ये हमारा है, इसे तिब्बत को हमारे लिए रहने दो, इस पे जबरदस्ती कब्जा मत करो, ठीक है। चलो, तो खलखा जेटसन धम्फा रिनपोछे याद रखना है। Public electric vehicle charging station स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार ने 800 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। पब्लिक चार्जिंग स्टेशन, अब सरकार कह रही है <laughs> आप क्या करो, इलेक्ट्रिक व्हीकल लो। क्या लो बच्चों? इलेक्ट्रिक व्हीकल लो। ठीक है जी, ले लिया इलेक्ट्रिक व्हीकल। अब इसे चार्ज कहां पे करें? शहरों में तो बहुत सारे घर ऐसे हैं कि घर तक गाड़ी ही नहीं जा पाती, इतनी छोटी और संकरी गलियां हैं, गाड़ी बाहर खड़ी करनी पड़ती है। तो भाई किस पे चार्ज करेंगे जब अपने घर में पार्किंग ही नहीं है, अपने घर का बिजली का बोर्ड ही नहीं है, वहां पे चार्जिंग कहां लगाएंगे? तो जो पब्लिक इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन, जैसे आपको पेट्रोल पंप मिलते हैं ऐसे ही आधे घंटे में 20 मिनट में जो गाड़ी चार्ज हो जाए, इस तरह के स्टेशन स्थापित करने के लिए 800 करोड़ दिए हैं। और ये कौन सी योजना के तहत किया जाता है? ये फेम योजना के तहत किया जाता है। फेम योजना 2015 में पहले शुरुआत की थी, किसके लिए? दो साल के लिए, दो साल तक चली थी दो पन-, 2015 में बच्चों। अब जो है ये कितने, लगभग 7432, कितने 7432 स्टेशन, अ, किए जाएंगे, कितने करोड़ रुपए की राशि से? 800 करोड़ रुपए की राशि से। और ये फेम योजना क्या है? फास्टर एडॉप्शन, एडॉप्शन का मतलब होता है अपनाना किसी चीज को, ठीक है। Faster adoption and manufacturing of electric vehicles, ये फेम योजना की फुल फॉर्म है। पूछ सकता है आपको किस योजना के तहत 800 करोड़ रुपए केंद्र ने दिए हैं? फेम योजना के तहत, faster adoption and manufacturing of electric vehicles, faster adoption and manufacturing of electric vehicles, इस योजना के तहत बच्चों, ठीक है, इस योजना के तहत सरकार ने पैन और आधार लिंक करने की समय सीमा कितनी बढ़ा दी है बच्चों? पैन कार्ड से पता चलता है, पैन मतलब परमानेंट अकाउंट, आपके नाम पे जो भी पैसा इधर उधर होगा, अगर आपका जो खाता है वो पैन से जुड़ा हुआ है तो वो सरकार को पता चलता रहेगा। अब पता चल गया, ठीक है, लेकिन आप रहते कहां हो, क्या करते हो, ये सब चीजें आपकी आधार से जुड़ी हुई हैं। तो पैन और आधार लिंक करने का मतलब है सरकार चाहती है कि अगर आप एक रुपया भी खर्च करो तो पता चले कि इस आदमी ने किया है और ये यहां रहता है। अगर आप कोई भी गड़बड़ झाला बैंकिंग सिस्टम में करो तो पता चल जाए इस आदमी ने किया है और ये यहां रहता है, क्योंकि इसने पिछले हफ्ते आधार से सिम ली है, पिछले हफ्ते इसने आधार से ये काम करवाया है। यानी आप पे पूरी तरह शिकंजा कसने के लिए, और ये डेट कर दी है 30 जून 2023 बच्चों, 30 जून 2023 कौन सी कर दी है? 30 जून 2023, ध्यान रखना है, ठीक है। <coughs> चलो, किसे अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? देखो बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का मुख्यालय है लुसाने, जिसे हम कहते हैं, हम कभी-कभी लुसाने कहते हैं, कोई कोई लॉजेन भी कहता है। क्या कहता है? लॉजेन। मतलब ये इसकी स्पेलिंग इस टाइप की है कि दो तरह से लिखा जाता है, ये एक ही शहर का नाम है, एक ही जगह का नाम है। ये बच्चों इसके उपाध्यक्ष बने हैं जो भारतीय मुक्केबाजी संघ के अध्यक्ष हैं, जो भारत का बॉक्सिंग एसोसिएशन है ना, उसके अध्यक्ष हैं अजय सिंह। मैंने कहा था ना मुक्केबाजी में जो अजय है वही तो बढ़िया है, मुक्केबाजी में जो अजय है, तो मुक्केबाजी संघ के ये बने हैं उपाध्यक्ष। कुल मिला के तीन उपाध्यक्ष हैं उसमें। कितने हैं बच्चों? कुल मिला के तीन हैं। एक तो यूक्रेन के हैं वलोडिमिर प्रोडिवस, और एक है सर्बिया के अब्दुल मुतालमिम अबकारोव। तो इनका नाम याद रहे ना रहे आप छोड़ो, बस आपको यह देखना है कि भारत से कौन बने हैं और कुल मिला के कितने हैं, तीन हैं, क्योंकि इतना ज्यादा टफ सवाल आपसे पूछेगा नहीं एग्जाम, है ना, क्योंकि तीन सवाल, ये नाम तो भाई दो तीन महीने चाहिए इनको याद करने में, चाहिए ना, और एग्जाम हमारा एक महीने बाद आ रहा है। तो अजय सिंह जो है ना, अजय सिंह को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का उपाध्यक्ष बना गया है। इनके साथ कितने और लोग हैं? दो और लोग हैं। कुल मिला के कितने हैं वो उपाध्यक्ष? तीन लोग हैं बच्चों। इसका अध्यक्ष आपसे जरूर पूछा जा सकता है, उमर नाजारोविच क्रेमलेव पूरा नाम है, या तो उमर क्रेमलेव याद रख लो, उमर क्रेमलेव, ठीक है, उमर क्रेमलेव ध्यान रखना है। उमर नाजारोविच क्रेमलेव इनका पूरा नाम है। ये रशिया के हैं, ये अध्यक्ष हैं किसके? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के। किसके बच्चों? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के, है ना। लॉजेन या लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है, इंटरनेशनल जो बॉक्सिंग एसोसिएशन का है। वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य में स्वच्छ पेयजल के लिए 36.3 करोड़ या तीन सौ तिरसठ मिलियन भी आ सकता है बच्चों, दोनों तरह से पूछ सकता है आपको ना। मिलियन जब ज्यादा दिखते हैं ना तो मिलियन डॉलर, 36.3 करोड़ अमेरिकी डॉलर या बच्चों कितने, तीन सौ तिरसठ मिलियन डॉलर। अब ज्यादा सी लग रहे हैं ना पैसे, अब पैसे ज्यादा लग रहे हैं ना आपको। एक आदमी तो 2000 रुपए दे दे, है ना, और एक आदमी सौ सौ के 20 नोट दे दे, तो आपको ये वाला आदमी अच्छा लगेगा क्योंकि इसने आपका पर्स भर दिया, है ना, पर्स भर दिया आपका, क्योंकि हजार हजार दो हजार का नोट था, एक पता भी नहीं चल रहा पर्स में कहाँ रखा हुआ है। इसने थोड़ा सा पर्स की मोटाई बढ़ा दी ना, तो पैसे उतने ही दिए दोनों ने, 100 के 20 नोट, है ना। लेकिन ना वो थोड़ा सा अच्छा लगता है जब ज्यादा ज्यादा बोला जाए, ज्यादा सुना जाए, ज्यादा जेब में रखे हो पैसे तो अच्छा लगता है। लगता है ना? जल्दी से कमेंट करके बताओ, लगता है ना? वो सबको ही लगता है। कभी आप सोच रहे हो आप बेरोजगार हो इसीलिए लगता है, रोजगार वालों को भी लगता है, ठीक है। चलो तो बच्चों वर्ल्ड बैंक ने किस राज्य में स्वच्छ पेयजल के लिए, क्योंकि देखो कर्नाटक में क्या है, कर्नाटक में बहुत सारी जगह पर पानी का स्तर खत्म होने के बराबर है। कितना? बिल्कुल खत्म होने के बराबर है बच्चों, ठीक है। चलो तो तीन सौ तिरसठ मिलियन डॉलर या 36.3 करोड़ अमेरिकी डॉलर का ऋण मंजूर किया गया है कर्नाटक के लिए। किसके लिए? कर्नाटक के लिए, क्योंकि वहां ज्यादातर क्या है बच्चों, भूमिगत जल का स्तर बहुत नीचे जा चुका है, तो वहां पानी की आपूर्ति के लिए ऋण किया गया है, ठीक है। पीएफआरडीए ने लोकपाल की आयु सीमा 65 वर्ष से बढ़ाकर कितनी कर दी है? बच्चों भारत में जो पेंशन, जो पेंशन का पैसा होता है ना, तो जो पेंशन का पैसा को कौन मैनेज करता है? कोई संस्था तो मैनेज करती होगी, उसका नाम है PFRDA, pension fund regulatory and development authority. PFRDA की फुल फॉर्म आ सकती है, पीएफ मतलब पेंशन फंड, Regulatory and development authority, pension fund regulatory and development authority, pension fund regulatory and development authority बच्चों। ये पैंसठ साल लोकपाल, लोकपाल का मतलब है इससे संबंधित जो भी शिकायतें आएंगी उन शिकायतों का निपटारा करने में जो मदद करता है। सारी शिकायतें एक आदमी तो नहीं कर सकता, लेकिन शिकायत का निपटारा करने में जो मदद करता है, जिसकी निगरानी में शिकायतें आती हैं, इनका निपटारा किया जाता है, वो पद होता है लोकपाल। और इसकी आयु कर दी है सत्तर साल, ठीक है, सत्तर साल। भाई पेंशन वाला आदमी है, पेंशन तो जब बूढ़ा हो जाता है साठ से ऊपर तो पेंशन मिलनी शुरू होती है। तो भाई पेंशन वालों की जो शिकायतों को, मजबूरी को समझेगा ना, वो ज्यादा उम्र का ही तो आदमी समझेगा। अभी तो आपकी जो उम्र है ना, आपको क्या पेंशन वेंशन की जरूरत है। भाई बुढ़ापे में जब पता चलता है ना, जब पेंशन आती है तो घर वाले ना उस दिन बहुत खातिरदारी करते हैं लोगों की, ठीक है। आज पेंशन आई है, बाबूजी के लिए क्या बनाओ, पकौड़ी बनाओ, क्या बनाओ, आज हलवा बनाओ बाबूजी के लिए, तो दो चार दिन तो वो पेंशन के उसमें ही हलवा खा जाते हैं। तो भाई ये बहुत बढ़िया चीज है, और इसलिए पैंसठ साल से लेके सत्तर, ताकि भाई आपको भी पता रहे कि पेंशन वालों की क्या-क्या मजबूरियां हो सकती हैं, क्योंकि आप भी उसी, उसी एज ग्रुप में हो, ठीक है, आप भी उसी एज ग्रुप में हो बच्चों, ठीक है। चलो तो ये हो गया सत्तर साल। किसके नाम पर उड़ीसा में एक रग्बी स्टेडियम का नाम, ये सवाल मैं आपसे पूछूंगा, ये सवाल आपके लिए बताओ, देखते हैं कितने लोग सही बताते हैं। उड़ीसा में एक रग्बी स्टेडियम है, उसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? लगाओ अंदाजा, लगाओ तुक्का। बच्चे कह रहे हैं जी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, मैक्सिमम बच्चों का यही है। ठीक, कुछ कह रहे हैं सी, कुछ एक बच्चे राहुल बोस भी कह रहे हैं, कुछ एक बच्चे हैं ऐसे, कुछ एक बच्चे हैं ऐसे कम पढ़े लिखे जो राहुल बोस को भी कह रहे हैं। अच्छा चलो बता देते हैं फिर, ठीक है। तो बच्चों राहुल बोस, अब राहुल बोस को क्यों नाम दिया गया है ये? क्योंकि ये ग्यारह साल तक रग्बी खेले भारत के लिए, भारत के लिए रग्बी खेले, रग्बी के बहुत अच्छे क्या हैं वैसे एक्टर हैं ये, आपको दिखा दूं इनकी शक्ल, देखो ये हैं राहुल बोस, आपने देखा होगा कई फिल्मों में आते हैं, आते हैं ना कई फिल्मों में। तो बच्चों ये ग्यारह साल तक भारत के लिए रग्बी खेले हैं, इसलिए उड़ीसा में कहां पर, उड़ीसा में कहां पर, उड़ीसा में एक रग्बी स्टेडियम का नाम किसके नाम पर रखा गया है? राहुल बोस के नाम पर रखा गया है। और रग्बी इंडिया फुटबॉल यूनियन के अध्यक्ष भी हैं वो भी, कौन है? रग्बी इंडिया फुटबॉल यूनियन जो है उसके अध्यक्ष भी हैं। कौन है? उसके अध्यक्ष भी हैं रग्बी इंडिया फुटबॉल यूनियन के वो अध्यक्ष भी हैं बच्चों, ठीक है। जल्दी से रिवीजन करते हैं। किस देश ने कृत्रिम लक्ष्य पर सुपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल दागी है? रूस ने दागी है। क्या नाम देते हैं वो उस मिसाइल को बच्चों? S S N twenty two sunburn या नाटो रिपोर्टिंग, इसको नाम इन्होंने दिया हुआ है। कौन सी आईआईटी ने कहा है कि भाई दूध में अगर आप कुछ भी मिलाओगे, ठीक है, दूध में कुछ भी मिलाओगे तो हम पता लगा लेंगे। आईआईटी मद्रास वाले कह रहे हैं, ठीक है, आईआईटी मद्रास। लेकिन देखो जो पानी मिलाते हैं उनको डरने की जरूरत नहीं है, इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ कि पानी का भी पता लगा लेंगे, है ना। पानी का पता यानी मिलावट जो पानी वाला है उसका कहीं नहीं लिखा हुआ, इसलिए जो पानी मिलाने वाले हैं वो निश्चिंत होकर सो सकते हैं बच्चों, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, भारत और अफ्रीका देश के सेना प्रमुखों के पहले संयुक्त सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया है? इसके पहले संयुक्त सम्मेलन का आयोजन किया गया है बच्चों पुणे में। कहां पर? पुणे में। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसकी अध्यक्षता की बच्चों। अल्टीमेट टेबल टेनिस सीजन फोर का आयोजन कहां पे होगा? यह भी पुणे में होगा बच्चों। कहां पे होगा? पुणे में होगा। एनडीटीबी ने सेबी के किस पूर्व प्रमुख को नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया है? तो यूके सिन्हा को किया है। इनका पूरा नाम क्या है बच्चों? उपेंद्र कुमार सिन्हा है। हो सकता है उपेंद्र कुमार सिन्हा ही लिखा है, ठीक है। किस राज्य में एशिया के सबसे बड़े चार मीटर के लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का अनावरण किया गया है? उत्तराखंड में किया गया है। किस मंत्रालय ने भारत को उत्पाद विकासकर्ता और विनिर्माण राष्ट्र यानी कि प्रोडक्ट डेवलपर और मैन्युफैक्चरिंग नेशन बनाने का जो निर्णय किया है उसके लिए एक टास्क फोर्स गठित की है? तो ये की है बच्चों ministry of ministry of electronics and information technology, ministry of electronics and information technology यानी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने बच्चों, ठीक है। दलाई लामा ने यूएस में जन्मे कितने वर्षीय मंगोलियाई बच्चे को बौद्ध धर्म में तीसरा सर्वोच्च पद जो है उसके तौर पे नामित किया है बच्चों, या नामित किया है? आठ साल का है वो बच्चा और ये पद का नाम है दसवां खलखा जेटसन धम्पा रिनपोछे। बच्चों खलखा जेटसन धम्पा रिनपोछे इसका नाम है। Public electric vehicle charging station स्थापित करने के लिए केंद्र सरकार कितने करोड़ रुपए उसने मंजूर किए हैं? आठ सौ करोड़। कितने स्टेशन बनाए जाएंगे? सात हजार चार सौ बत्तीस बनाए जाएंगे बच्चों। किस योजना के तहत? फेम योजना के तहत। फेम का मतलब क्या है? Faster adoption and manufacturing of electric vehicles, faster adoption and manufacturing of electric vehicles इसकी फुल फॉर्म है बच्चों। आधार पैन लिंक कब करा सकते हो आप? तीस जून तक। कब तक बच्चों? तीस जून तक, यानी इस साल आधे साल तक, है ना, आधे साल तक करा सकते हो। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष अजय सिंह, क्या ये भारतीय मुक्केबाजी संघ जो है, बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया जो है, बीएफआई जो है, उसके भी अध्यक्ष हैं? बिल्कुल उसके भी अध्यक्ष हैं बच्चों। तो ये जो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है इसका मुख्यालय कहां पर है? कहां पर है बच्चों? लुजाने या लोजेन स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष हैं उमर क्रेमलेव। कौन है? उमर क्रेमलेव। स्वच्छ पेयजल के लिए तीन सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण मंजूर किया है। किसके लिए बच्चों? कर्नाटक के लिए, वर्ल्ड बैंक ने, ठीक है। चलो पीएफआरडीए ने, यानी पब्लिक जो sorry pension fund regulatory and development authority जो है, pension fund regulatory and development authority PFRDA जो है, उसने लोकपाल की आयु कर दी है पैंसठ से सत्तर साल। कितना बच्चों? किसके नाम पर? उड़ीसा में रग्बी स्टेडियम का नाम तो वो रखा गया है किसके नाम पर बच्चों? राहुल बोस के नाम पर। किसके नाम पर? राहुल बोस के नाम पर रखा गया बच्चों। सीआरपीएफ के डीजी कौन है, ये आज का सवाल है। और बच्चों आज जो है, जो हमारी एमटीएस की क्लास चल रही थी रैपिड फायर, वो आज नहीं होगी, क्योंकि आज मुझे क्लास अभी फाइनल कर देनी है। किस चीज की बच्चों? क्लास फाइनल कर देनी है आपकी दिसंबर की, क्योंकि शाम को आपको दिसंबर की क्लास आज मिलने वाली है मंथली। लगभग 300 के करीब क्वेश्चन होंगे, बार बार मत पूछना उसमें कि जिसमें कितने सवाल हैं कितने सवाल हैं, लगभग 300 के करीब सवाल रहेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों। मेहनत करो, साथ में हम भी मेहनत करेंगे, जितनी कर सकते हैं उतनी करेंगे। आपसे भी उम्मीद करेंगे कि आप जितनी मेहनत कर सको, क्योंकि ये मेहनत आपका भविष्य बनाएगी, ठीक है। तो दोनों मिलके साथ करेंगे बच्चों। कि सारा जहां भी साथ दे तो और बात है, सारा जहां भी साथ दे तो और बात है, और तू जरा भी साथ दे तो और बात है। चलने को एक पैर से भी चलते हैं लोग, दूसरा भी साथ दे तो और बात है। आज के लिए इतना ही, शाम को मिलते हैं, धन्यवाद।